हेलो एवरीवन, आज SAINIK SCHOOL का एग्ज़ाम हुआ था CLASS-6 और CLASS-9 के ADMISSION के लिए। तो ये CLASS-6 का पेपर है, आई मीन ये पेपर तो फिफ्थ क्लास का है और सिक्स में ADMISSION के लिए होता है वहाँ पर। तो आज मैं इसका सोल्यूशन करवाने वाला हूँ आप सभी को। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, आई मीन 51 क्वेश्चन है, which of the following will dissolve in water. तो इसमें जो है राइट आंसर हो जाएगा इसका शुगर। ठीक है, शुगर जो है आसानी से पानी में घुल सकती है, बाकी ये सब सोइल, चॉक पाउडर, ऑयल ये सब नहीं घुलता पानी में आसानी से। क्लियर। नेक्स्ट है which of the following is a communicable disease. तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा आपका चिकन पॉक्स। चिकन पॉक्स जो होता है कम्युनिकल, कम्युनिकेबल डिजीज़ होता है, डिजीज़ होता है। ठीक है, आगे हम बात करें to climb the mountains we have to, जब हम पहाड़ों पे चढ़ते हैं तो हमें क्या मतलब कैसे चढ़ना चाहिए उनके ऊपर, बैंड फॉरवर्ड मतलब क्या आगे झुकना चाहिए तभी हम चढ़ पाएंगे, अगर पीछे झुकेंगे तो ये पेपर है किसी बच्चे का, ठीक है, तो जो उसने आंसर लगा रखे हैं वो गलत भी हो सकते हैं, तो जो मैं टिक कर रहा हूँ वो राइट है। चलिए, sand of drumstick and maple are carried over long distance by, एक बार मुझे इसको थोड़ा सेट करने दो पेपर को। हाँ जी, seeds of drumstick and maple are carried over long distance by wind because they possesses. इसमें जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका विंग्ड, विंग्ड सीड्स। ठीक है, विंग्ड सीड्स इसमें राइट आंसर हो जाएगा। इसमें क्वेश्चन क्या है कि जो है लॉन्ग डिस्टेंस तक जो है बीज चले जाते हैं बेसिकली। ठीक है, नेक्स्ट है राजस्थान की परंपरागत जो है वर्षा जल संग्रहण तकनीक, मतलब इसमें क्या traditional rain water harvesting technique कौन सी है राजस्थान के अंदर, इसका आंसर होना चाहिए टंका। टंका इज अ राइट आंसर। ये जो है बेसिकली कॉमन है कहाँ पर, थार डेजर्ट के अंदर टंका यूज़ करते हैं, और बहुत ही पुरानी ट्रेडिशनल जो है वाटर को जो है हार्वेस्ट करने की टेक्निक है ये, क्योंकि वहाँ पर तो जो है काफ़ी लंबे महीनों तक मतलब बारिश नहीं होती वहाँ तो राजस्थान के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, rasgulla is a popular sweet of dash. Rasgulla जो है कहाँ का पॉपुलर स्वीट है, तो राइट आंसर होगा इसका वेस्ट बंगाल। ठीक है, चलिए, which of the following is a tribal community of India. Tribal community इनमें से कौन सी रहेगी, Pandit, Jat, Punjabi, Bhils. Bhils right answer होगा इसमें से। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें name any, name an astronomical observatory built in the eighteen century by Rajput king Sawai Jai Singh of Rajasthan. तो इनमें से उन्होंने कौन सी बनाई थी, रेड फोर्ट तो जो है शाहजहाँ ने बनवाया था, कुतुब मीनार ये जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी, और ताजमहल ये भी शाहजहाँ ने बनवाया था। जंतर मंतर राइट आंसर होगा इसका। ठीक है, चलिए आगे हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 59, ठीक है। Dash includes internal rocks, minerals etcetera. तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका, बायोस्फीयर, सॉरी बायोस्फीयर नहीं होगा क्योंकि इसमें से होगा, अ, geosphere. Yes, geosphere is the right answer, ठीक है। चलिए आगे करते हैं। The remain of plants and animals that were buried millions of year ago we know as, ये क्वेश्चन नंबर 60 है, उनको हम बोलते हैं फॉसिल फ्यूल्स। जो पुराने दबे हुए हैं, जो हम कोयला जो यूज़ करते हैं हम लोग, वो पुराने जो जानवर दब गए थे उन्हीं का बना हुआ है बेसिकली, ठीक है। चलिए आगे है, who was the first Indian to be the president of UN General Assembly. बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये तो, इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रीमती विजय लक्ष्मी पंडित। ये जो है हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन थी। चलिए आगे हम करते हैं question number 62, in which of the following parts of human body are sweat glands absent. इनमें से, इसमें से पूछा गया है कि स्वेट मतलब होता है पसीना, ठीक है, तो उस वाले जो ग्लैंड नहीं होती, इसमें राइट आंसर हो जाएगा लिप्स, ठीक है। और what do we call the young ones of kangaroo, young one जो होता है कंगारू को, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं जोए, जे ओ ई वाई, ठीक है, जोए बोलते हैं। ये था क्वेश्चन नंबर 63 का आंसर हो गया जोए। 64 का आंसर रहेगा clouds are mostly made of, जो क्लाउड होते हैं वो किससे बने होते हैं, इसमें होना चाहिए answer water droplets, snow dust, water droplets, ठीक है। Next is question number 65, for which of the following works has Vasudev Mohini been awarded the 29 Saraswati Samman. ये बिल्कुल करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछ लिया और इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका चेक बुक। एक minute, cheque book is the right answer, ठीक है। चलिए आगे है, from which monuments did India adopt the national emblem. National emblem जो हमने कहाँ से लिया भाई, ये सारनाथ का स्तंभ है जो अशोक ने बनवाया था, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका Sarnath. In which of the following style of dance is the story या फिर theme always takes from Mahabharata and Ramayana. बहुत पुराना डांस है ये और इसकी जो थीम है, जो कहानी है, वो महाभारत और रामायण से ली जाती है। तो इसका आंसर होगा भारतीय नाट्यम, और ये तमिलनाडु का सबसे फेमस डांस है, मतलब तमिलनाडु का डांस ही यही है, भारतीय नाट्यम, ठीक है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, मोहिनीअट्टम केरला का है, उड़ीसी उड़ीसा का ही है, ठीक है। और 68 का रहेगा आपका आंसर क्या है question, arrange the months based on our national calendar Saka era is in correct serial order. A Chaitra, B Vaishakha, Jyeshtha and Ashadh, ठीक है। तो ये आंसर थोड़ा सा ट्रिकी था, बट इसका आंसर हो जाएगा, पहले आएगा चैत्र, फिर आएगा वैशाख, फिर आएगा ज्येष्ठ, तो ये सीरियल बिल्कुल सही है। राइट आंसर होगा ए बी सी डी, ठीक है।
तो जो है ये क्या है बेसिकली 78 एरा जो है हमारी कॉमन एरा है, कनिष्क ने इसको जो चलाया था, कनिष्क ने मतलब इसको कैलेंडर को बनाया था। तो इसे कैलेंडर स्टार्ट होता है, इसको हम हिंदू कैलेंडर बोलते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को स्टार्ट होता है ये लीप ईयर में, और ट्वेंटी टू मार्च को स्टार्ट होता है नॉन लीप ईयर में, ठीक है। और जो हम आजकल जो यूज़ करते हैं कैलेंडर, जो हम आजकल जो यूज़ हो रहा है वो ग्रेगोरियन कैलेंडर होता है, ठीक है। आगे हम करते हैं which of the following is a combat aircraft. तो इसमें से जो कौन सा कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट है 69 का, तो रहेगा Tejas. Tejas is right answer, ठीक है। विच आगे question number 70, which device is use to measure the speed of vehicles. तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा स्पीडोमीटर। 70 का रहेगा स्पीडोमीटर, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आई होप यहाँ तक आप सभी को क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट है 71 question, which of the following is a domesticated in poultry farms. इनमें से जो है हम जो है डोमेस्टिकेटेड होते हैं जो पालतू होते हैं और पोल्ट्री फार्म में खुले होते हैं जिनके, तो hen is absolutely right answer. 72 में रहेगा the dash cover the tongue and react to chemicals in food. 72 का राइट आंसर होगा टेस्ट बड्स, स्पिंस्टर, स्किन्स, इसमें रहेगा taste buds, taste buds is right answer. Next हम करते हैं 73 question, what does freezing do when preserving foods. तो इसमें आंसर हो जाएगा keep the food products hard, keep the flavours of the food fresh, stop growth of micro organism. Right answer होगा third, stops growth of micro organisms, right answer हो जाएगा इसका 73 का थर्ड। नेक्स्ट है question number 74, which of the following cups या फिर trophies is associated with footballs, football. जी इसमें से बतानी है कौन सी जो ट्रॉफी है फुटबॉल से रिलेटेड है। तो इसमें जो है हम करें तो एक बार ऊपर स्क्रॉल कर लेता हूँ इसको मैं। चलिए, तो जो डेविस कप होता है वो होता है बेसिकली टेनिस के लिए, तो ये तो होगा नहीं। और चैंपियन ट्रॉफी होती है क्रिकेट के लिए, ये भी नहीं होगी। संतोष ट्रॉफी जो है इसका राइट आंसर होगा, और देवधर ट्रॉफी भी क्रिकेट की होती है, ठीक है। तो 74 का होगा question number, I mean 74 का ऑप्शन होगा थर्ड आंसर, ठीक है। How do ants recognise ants from their group, मतलब जो एंट है दूसरी एंट को कैसे पहचानती है, मतलब कि आपस में वो कैसे जान पहचान होती है उनकी, तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें स्मेल से, ठीक है। तो smell is the right answer. तो ये आपका सोल्यूशन था जनरल नॉलेज का, जिसको हम जीएस बोलते हैं, जनरल नॉलेज और साइंस इसमें इंक्लूड होती है। क्लास जो है फिफ्थ की आती है इसमें, ठीक है। तो अगर आपको अच्छा लगा तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और मुझे आंसर भी दें कि जो है कमेंट्स में कि किसके कितने राइट हैं, ओके। और एक क्वेश्चन का आंसर भी दें मुझे कि जो भारतीय नाट्यम है वो किस स्टेट का डांस है, क्लासिकल डांस है। Thank you.